गाइस, जब भी हार्ड डिस्क या फिर SSD की बात आती है तो WD यानी कि Western Digital एक काफ़ी पुरानी और काफ़ी जानी मानी कंपनी है और इनके जो SSD हैं वो फ़िलहाल अगर आप मार्केट में ख़रीदने जाते हैं तो तीन अलग अलग मॉडल्स के अंदर उपलब्ध है। एक आता है WD Blue, एक आता है WD Blue के अंदर SA510, okay, ये एक नई चीज़ आई है, और तीसरा आता है WD Green। तो इन तीनों में से जो SSD है वो आपके लिए कौन सा बेहतर है, तीनों के Pros & cons क्या हैं, आइए समझते हैं इस video में। गाइस, सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि WD Blue और WD Blue SA510 में क्या फ़र्क है। तो गाइस, WD Blue जो आता था उसमें जो नाम आता था सिंपल तरह से WD Blue लिखा हुआ होता था और वो एक पुराने स्टाइल का जो नाम है। उसके बाद में Western Digital ने इसका जो नाम है थोड़ा अपग्रेड किया, थोड़ा चेंज किया और नाम को कर दिया WD Blue SA510, मतलब मॉडल नंबर जो है वो दे दिया गया। और साथ में हो सकता है कि इसमें हल्के फुल्के एनहांसमेंट, कोई Software अपडेट्स, कोई ऑप्टिमाइजेशन इसके अंदर दिया हो, लेकिन कंज्यूमर प्राइस पॉइंट से अगर हम देखते हैं तो दोनों के स्पेसिफिकेशन में कोई ऐसे बड़े बदलाव नहीं है। और क्योंकि SA510 एक लेटेस्ट मॉडल है, एक लेटेस्ट रिलीज़ है, तो जब भी आप WD Blue series लेने जाएंगे मार्केट में तब आप जो लेटेस्ट वाला SA510 है उसी को आप प्रेफर कीजिए, ठीक है। और इस video के अंदर जब भी मैं बात करूंगा WD Blue, तो इतना बड़ा नाम WD Blue SA510, इतना बड़ा नाम लेने के बजाय मैं उसको सिंपली WD Blue बताऊंगा, क्योंकि जो लेटेस्ट वर्जन है WD Blue का that is SA510, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। इसके बाद में जब भी हम बात करेंगे WD Blue, it will be the latest SA510। पुराना जो सिंपल WD था वो अभी आउटडेटेड हो गया है WD Blue, okay. अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे देख लेते हैं guys, that is price difference. तो WD Blue का जो ढाई सौ जी बी का जो मॉडल है उसमें लगभग आठ सौ रुपये का फ़र्क है WD Green और WD Blue के बीच में। पाँच सौ जी बी के अंदर लगभग एक हज़ार का फ़र्क है। आप बड़ा साइज़ लेते हैं SSD का तो दो हज़ार का। तो ये जो प्राइस के जो डिफरेंस हैं ये WD Green और WD Blue के बीच में है। अब ये जो प्राइजेस हैं ये चेंज होते रहते हैं, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, आप लिंक ओपन करके जो एक्यूरेट प्राइजेस हैं वो आप देख सकते हैं। तो ये जो डिफरेंस हो गया ये तो हो गया प्राइस का। अभी हम बात कर लेते हैं is it worth paying extra money for WD Blue over the WD Green। तो आइए देख लेते हैं कि एक्स्ट्रा यहाँ पे आपको क्या मिलता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Speed difference WD Blue मतलब SA510 वाला WD Blue, जी हाँ अभी तक तो आप समझ गए होंगे। उसका जो आपको सिक्वेंशियल रीड Speed मिलता है that is 560 Mbps और राइट Speed मिलता है 530 Mbps। जो WD Green में जो आपको मिलता है, जो बजट रेंज का SSD है, उसका रीड Speed is 545 और राइट Speed आपको जो मिलता है वो 500 Mbps का मिलता है। हालांकि मैं ये कहूँगा कि ये जो रीड स्पीड है, राइट स्पीड है, ये मॉडल वाइज वेरी होते रहते हैं। तो जो SSD बड़ा होता है वो जनरली फास्टर होता है, ज़्यादा रिलायबल रहता है। तो जब भी आप SSD खरीदें इस पॉइंट का ज़रूर ध्यान में रखिए, जितना आपका बजट में पॉसिबल है उस हिसाब से आप बड़े से बड़ा SSD लीजिए, तो वो ऑटोमेटिकली फास्ट रहेगा और ज़्यादा सालों तक आपको सर्विस देगा। तो दोनों के अंदर जो स्पीड डिफरेंस है वो WD Blue में ज़्यादा है, हायर स्पीड आपको मिलती है। लेकिन मेरे हिसाब से ये जो स्पीड डिफरेंस है ये बहुत ही माइनर है। नॉर्मल यूजेज के अंदर, विंडोज़ बूटअप के अंदर, गेम लोडिंग टाइम्स के अंदर आपको इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा between WD Green and WD Blue. अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं, that is warranty and reliability. Guys, WD Blue की जो SSD है उसके अंदर आपको 1.5 मिलियन आवर्स का मीन टाइम टू फेलियर, मतलब MTTF। इसका मतलब क्या होता है, आप SSD लगाइए laptop में, उसको चलाते रहिए चलाते रहिए उसको आप 1.75 मिलियन आवर्स तक जो है ये SSD बिना कोई दिक्कत के चल सकता है। उससे ज़्यादा भी चल सकता है, ठीक है, अगर आप केयर रखते हैं उसकी, लेकिन ये एक एवरेज फिगर जो है वो बना होता है। और इसकी जो टेराबाइट्स रिटर्न की जो कैपेसिटी है, जो TBW है, वो है 500 टेराबाइट। ओके, ये 250 GB के मॉडल की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप बड़ा मॉडल लेंगे तो ये नंबर्स भी बढ़ जाएंगे, जितना बड़ा SSD उतने ज़्यादा आपको ये नंबर्स और Reliability जो है ये मिलेगा। अब WD जो ग्रीन है उसके अंदर ये जो सारी चीज़ें हैं Reliability की इतनी क्लियरली नहीं दी गई है, लेकिन मेरे रिसर्च के हिसाब से इसका जो MTTF है, mean time to failure, that is around one million hours. मतलब आप कह सकते हैं कि इसकी जो Reliability है WD Blue के कंपैरिजन में वो लगभग आपको आधी मिलेगी। और ये जो बातें हैं ऑफकोर्स ये WD वालों को पता थी, तो उन्होंने क्या किया कि WD Blue के अंदर जो Warranty है उसको बढ़ा दिया, Warranty कर दिया पाँच साल, WD Green के अंदर आपको Warranty मिलती है तीन साल, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक जो है Warning देना चाहूँगा, क्योंकि जब मैं रिसर्च कर रहा था तब मैंने देखा कि कुछ ऐसे WD Blue के जो मॉडल्स हैं उसके अंदर तीन साल की Warranty थी, ठीक है। तो आपको जो है धोखा यहाँ पे नहीं खाना है। मैंने डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट के अंदर मेरे अफिलिएट लिंक दिए हैं और उस लिंक के अंदर वही आपको SSD मिलेंगे WD Blue वाले जो पाँच साल Warranty के साथ में आते हैं। तो नीचे जाके डिस्क्रिप्शन से या कमेंट बॉक्स से लिंक ओपन कीजिए, वहाँ पे पढ़िए जो SSD के अंदर पाँच साल का Warranty मिलता है। अगर आप WD खरीदने वाले हैं WD Blue, तो पाँच साल के Warranty का जो SSD है वही आप लीजिए। तो तीन साल के Warranty वाला WD Blue आपको बिल्कुल नहीं लेना है। और ये ऐसा क्यों है I don't know, ये कोई ओल्ड आउटडेटेड स्टॉक है या फेक है, कुछ भी हो सकता है, बट आपको जो लेना है WD Blue के अंदर फाइव इयर्स वाला ही लेना है। ओके, अभी हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, and the next point is software support.
तो गाइज WD Blue के अंदर Acronics true image नाम का एक Software है, उसका लाइसेंस आपको दिया है। और ये Software क्या करता है कि आपके laptop या डेस्कटॉप में जो पुराना डेटा है उसको आपके नए SSD में ट्रांसफ़र करने में हेल्प करता है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, बैकअप वगैरह आप इससे ले सकते हैं। WD Green के अंदर एज सच कोई Software का सपोर्ट नहीं है, तो Software आपको जो है एडिशनल परचेस करना पड़ेगा, जो कि WD Blue में जो है आपको फ्री में इसका जो लाइसेंस है वो मिलता है। आइए अभी हम बात कर लेते हैं कुछ कॉन्स की, क्योंकि I believe कि एज अ कंज्यूमर आपको जो कॉन्स हैं, मतलब जो बुराइयां हैं इन चीज़ों में, वो भी आपको मालूम होनी चाहिए। और इस तरह के बैलेंस्ड वीडियोस अगर आप देखना पसंद करते हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसको जाके ज़रूर दबाइए। सबसे पहला कॉन है इन दोनों में कि इसमें कोई भी तरह का encryption support, hardware encryption support आपको नहीं मिलता है। तो बिजनेस एनवायरनमेंट में अगर आप SSD वगैरह लगाते हैं और वहाँ पे अगर आपको किसी पर्टिकुलर सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है, किसी एनक्रिप्शन स्टैंडर्ड की सपोर्ट अगर आपको उसमें ज़रूरी है, तो वो आपको इन SSDs में नहीं मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे है कि इसके अंदर कोई भी तरह का डी रैम कैश या फिर केज कहते हैं वो इसमें नहीं दिया हुआ है और कहीं पे भी इसकी क्लैरिटी नहीं है, ढंग से मेंशन भी नहीं किया है कि इसमें कैश है नहीं है, तो मैं अज्यूम करूँगा कि इसके अंदर नहीं है। ओके, और ये दोनों भी फीचर अगर आपको चाहिए तो आप मेरा जो क्रूशियल का जो SSD का video है, video आपको ऊपर आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वाला video देखने के बाद में एक बार वो क्रूशियल का जो video है वो आप देख लीजिए। क्रूशियल के जो SSD हैं वो आपको लगभग इसी बजट में, इसी प्राइस पॉइंट में इन दोनों भी फीचर्स के साथ में आपको मिल जाएंगे। तो SSD लेने से पहले एक बार वो भी video देख लीजिए, SSDs compare कर लीजिए, फिर आपको जो अच्छा लगता है वो लीजिए। अभी हम बात कर लेते हैं Conclusion की। तो WD Green जो है वो किसको लेना चाहिए? गाइज़, अगर आप कोई पुराना laptop जो है उसको अगर आप थोड़ा ज़िंदा करना चाहते हैं, उसको फ्रेश करना चाहते हैं, कोई ओल्ड जो पीसी है उसको अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं और आपका मानना यह है कि भाई कम बजट के अंदर, कम खर्चे के अंदर एक SSD मिल जाए जो कि मेरे पीसी को रेडी कर दे, तो आप बेझिझक WD Green जो है वो ले लीजिए। मैंने खुद भी WD Green use किया है, कई सालों से यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी ऐसी दिक्कत मुझे नहीं लगी। तो लाइट ड्यूटी से मीडियम ड्यूटी टास्क अगर आपके हैं, आप WD Green को जो है परचेस कर सकते हैं। अभी WD Blue जो है वो किसको लेना चाहिए? तो WD Blue जो है वो ज़्यादा सूटेबल है बिजनेस यूज़र्स, क्योंकि भाई of course reliability and warranty is important. तो जैसे कि हमने पहले समझा WD Blue की जो Reliability है, जो MTTF है वो ज़्यादा है, तो of course that is better. Demanding enthusiast, ठीक है, अगर आपको शौक है कंप्यूटर चलाने का, मॉडिफाई करने का, अपग्रेड करने का, WD Blue लीजिए, it's a premium product, it's a nice product. उसके बाद में गेमर्स, कंटेंट क्रिएटर्स, हमारे जैसे लोग, फोटो एंड वीडियो एडिटर्स, अगर आप बड़े बड़े फोर के वीडियोज़ और एच डी वीडियोज़ अगर एडिट करते हैं भर के, या हाई मेगापिक्सल के फ़ोटोज़ अगर आप एडिट करते हैं, ऑफ कोर्स कोई भी तरह का डिमांडिंग काम अगर आप करते हैं तो आप WD Blue जो प्रीमियम सीरीज़ है उसके साथ में जो है आप जाइए। दोनों भी जो SSDs हैं इनको परचेस करने के जो अफिलिएट बाइंग Links हैं वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दिए हैं, जाके आप चेक कर सकते हैं और वहीं से आप उनको परचेस भी कर सकते हैं। आज के video में इतना ही guys, take care and have a nice day.